Hi everyone, welcome back to my channel Ankita beauty beats और मैं हूं Ankita. गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ में एक ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूं जो कि ना सिर्फ आपके Hair Growth को प्रमोट करेगा, ऑल्सो जिनका Hair फॉल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है उनके लिए भी ये वाली रेसिपी बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। सो गाइस, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं सिर्फ बता सकती हूँ, आप इसको जब तक यूज़ नहीं करोगे आपको इसका रिज़ल्ट सच में इसके रिज़ल्ट पे आपको बिलीव नहीं होगा। सो इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा गाइस। चलिए देखते हैं ये Hair Mask हमें कैसे प्रिपेयर करना है और हमें इसको कैसे यूज़ करना है। सो गाइज़, आपको सबसे पहले एक कंटेनर में लेना है एक से डेढ़ ग्लास के जितना पानी। आपके बाल अगर बहुत ज़्यादा छोटे हैं तो एक गिलास पानी काफ़ी होगा, और अगर आपके बाल मीडियम या लंबे हैं तो आप लेंगे डेढ़ गिलास के जितना पानी। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच के जितना फ्लैक्स सीड्स यानी अलसी के बीज, दो से तीन चम्मच के जितना भी आप ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच सफ़ेद चावल यानी वाइट राइस, दस से बारह करी लीव्स यानी करी पत्ता। ये गाइस बालों के लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। अगर आप इसको हर सुबह खाली पेट में खाते हैं तो आपका Hair फॉल बहुत जल्दी रुक जाएगा एंड Hair Growth भी काफ़ी काफ़ी तेज़ी से होगी। अब हमें इसे तब तक बॉईल करना है जब तक बिल्कुल ये आधा ना हो जाए। जब ये आधा रह जाएगा तो हम गैस को बंद कर लेंगे और इसको हम छान लेंगे। छानने के बाद हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि ये बिल्कुल जेल जैसा हो जाएगा और ये काफ़ी खूबसूरत सा एक जेल बन के रेडी हो जाएगा हमारा। इसको पूरे स्कैल्प पे अच्छे से लगा लें, पूरे लेंथ पे लगा लें एंड उसके बाद कम से कम दो घंटे के लिए इसको रहने दें और फिर सिर्फ़ और सिर्फ शैम्पू की हेल्प से इसको वॉश कर लें अपने बालों को। एंड इसमें आप कंडीशनर यूज़ ना करें, तभी आपको इसका रिज़ल्ट नज़र आ पाएगा कि आपके बालों में क्या डिफरेंस आया है इस Hair Gel को यूज़ करने के बाद। एंड शैम्पू करने के बाद आप यहाँ पर रिज़ल्ट देख सकते हैं, बहुत ही नेचुरल सी बालों में शाइन आ जाती है। एंड आप इसको एक वीक में दो बार ज़रूर लगाएं। सो गाइज़, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then bye.